फ्रेंड्स, बहुत स्वागत है इस वीडियो में और आज हम लोग Corel Draw में इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट के बारे में सीखेंगे कि Corel Draw में एक्सपोर्ट क्या होते हैं, इंपोर्ट क्या होते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग प्रोग्राम में आ चुके हैं और यहाँ पे सबसे पहले फाइल में जाके ये देखिए आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पे इंपोर्ट का, और यहाँ पे देखिए हाइड हुआ है, ये क्लियर दिख नहीं रहा है, ये है export. Okay, import and export. तो देखिए ये इंपोर्ट का क्या मतलब होता है? इंपोर्ट का मतलब होता है अगर मुझे कोई पिक्चर या कोई फोटोग्राफ Corel Draw में इंसर्ट करना होगा तो उसके लिए हम लोग इंपोर्ट का यूज़ करते हैं। और कुछ डिज़ाइन हम बना रहे हैं और कोई फ्लैग्स बना रहे हैं, ओके, तो उसको हमें फ़ोटो के रूप में कन्वर्ट करना है, रखना है, तो उसके लिए हम लोग उसको एक्सपोर्ट करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हम इंपोर्ट का यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले फाइल में आप जाएंगे और यहाँ से इंपोर्ट में जाएंगे। कोई फ़ोटो अगर आपको स्क्रीन पर लाना हो, यहाँ पे पेज में लाना हो, तो उसके लिए हम लोग इंपोर्ट में जाएंगे। ओके, इंपोर्ट में जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ देखिए इंपोर्ट वाले सेक्शन में बहुत सारे फ़ोटो आपको दिख रहे होंगे। तो आप किन्हीं भी फ़ोटो को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। देखिए मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे आप देखिए प्रीव्यू यहाँ दिख रहा है, प्रीव्यू आप टिक लगाएंगे तो यहाँ फ़ोटो आपको दिखेगा। उसी तरीके से जिस फोटो को सेलेक्ट करेंगे अब आपको प्रीव्यू यहाँ दिखेगा। प्रीव्यू यहीं यहाँ नहीं भी टिक लगाएंगे तो आपको यहाँ प्रीव्यू नहीं दिखेगा। तो मैं यहाँ पे प्रीव्यू लगा ही लेता हूँ टिक, ठीक है। तो आप यहाँ से कोई भी फ़ोटो को आप सेलेक्ट करेंगे इस तरह से, ये देखिए, चलिए मैं ये फ़ोटो को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से इंपोर्ट करना है। जैसे ही इंपोर्ट करेंगे तो देखिए फ़ोटो आया नहीं है, लेकिन कुछ यहाँ ज़रूर आया है, ये देखिए। तो इसको मैं जैसे ही ड्रैग करूँगा इस तरह से फ्रेंड्स, ओके, आप देख सकते हैं ये फ़ोटो जो है मेरा यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरह से हम लोग इंपोर्ट का काम करते हैं, यानी किसी भी फ़ोटो को या किसी भी पिक्चर को, किसी भी इमेज को Corel Draw के पेज पर लाने के लिए इंपोर्ट का यूज़ किया जाता है। ओके, चलिए मैं आपको एक्सपोर्ट भी बता देता हूँ कि एक्सपोर्ट क्या होता है। सपोज़ मैं यहाँ से कुछ चीज़ों को बना रहा हूँ, जैसा कि ये इस तरह का एक रेक्टेंगल मैंने लिया है और इस पर मैं कुछ भी कोई फिल कर देता हूँ, कोई भी चीज़ को, किसी भी तरह का डिज़ाइन को या कोई भी यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ। जैसा कि ये पार्ट मुझे चाहिए, इस तरह का पार्ट मुझे ऐसा चाहिए। देखिए मैं यहाँ पे ओके कर दिया। देखिए ये मैंने कुछ बनाया और मैं चाहता हूँ कि ये मुझे एक्सपोर्ट यानी फ़ोटो के रूप में दिखाई दे, इमेज के रूप में दिखाई दे। तो उसके लिए आप क्या करेंगे कि फ़ाइल में जाएंगे और यहाँ पे देखिए एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, इसका शॉर्टकट कंट्रोल ई होता है, तो आप कंट्रोल ई भी कर सकते हैं। वैसे इंपोर्ट का शॉर्टकट कंट्रोल आई होता है, आप कंट्रोल आई भी कर सकते थे इंपोर्ट के लिए। तो यहाँ पे हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो बस आप फाइल में जाएंगे और यहाँ से एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ दिखाई देगा कि आप अपना लोकेशन देख लीजिए कि कहाँ पे आपको स्टोर करना है, कहाँ पे आपको इमेज को एक्सपोर्ट करना है, तो आप अपना प्लेस सेलेक्ट कर लेंगे। मेरे केस में यहाँ पे मैं डेस्कटॉप ही सेलेक्ट करता हूँ, ओके, ताकि यहाँ ये जल्दी से एक्सेस कर सके डेस्कटॉप से। तो आप यहाँ पे फाइल नेम देंगे, चूँकि मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ इमेज वन, तो यहाँ पे मैं इमेज वन टाइप करता हूँ।
इमेज वन मैंने टाइप कर दिया। ओके, अब आप देखिए यहाँ सेव एज टाइप लिया हुआ है, तो सेव एज टाइप में मुझे चूँकि फ़ोटो के रूप में रखना है तो मैं यहाँ पे J P G, J P E G जो बिटमैप है इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ। और सेलेक्ट करने के बाद बस आप यहाँ पे एक्सपोर्ट करेंगे और एक्सपोर्ट करने के बाद यहाँ से आप ओके करेंगे। ओके, तो यहाँ भी आप ओके करेंगे एक बार। अब आप देख सकते हैं कि ये आपका, आप मिनिमाइज़ करेंगे इसको। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये एक्सपोर्ट हो चुका है, ये हमारा पिक्चर है। अब मैं इसको यहाँ से डबल क्लिक करूँगा, अब आप इसको फ़ोटो के रूप में यहाँ से देख सकते हैं। ये देखिए, राइट क्लिक करके प्रीव्यू भी करेंगे तो आपको ये फ़ोटो के रूप में दिखाई देगा फ्रेंड्स। ओके, तो ये फ़ोटो के रूप में कैसे हुआ, तो मैंने इसको एक्सपोर्ट किया है। ओके, तो इस तरह से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बारे में मैंने आपको जानकारी दिया। वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.